नमस्कार स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल subhansh classes में। हम आपके लिए लेकर आए कक्षा 11वीं जीव विज्ञान। कक्षा 11वीं जीव विज्ञान के 2 से 3 नंबर के सभी महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हैं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। यदि वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। ये सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपके पेपर में आने की इनकी 100% संभावना है, तो इन्हें देख लीजिए पूरा वीडियो को, ये आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है। तो पहला देख लीजिए, बेथम एवं हुकर वर्गीकरण पद्धति के दोष बताइए। तो इसके देख लीजिए आंसर है, केवल एक प्रमुख लक्षण या कुछ लक्षणों के आधार पर अधिकांश पौधों को कृत्रिम रूप से कुछ बड़े पादप समूहों में विभाजित कर दिया गया है। इसके परिणाम स्वरूप अनेक निकट संबंधी पादप कुल एक दूसरे के काफ़ी दूरस्थ व्यवस्थित हो गए थे। इसके बाद दूसरा पॉइंट देख लीजिए क्या था, पादप समूह के रूप में मोनोक्लेमाइडी का गठन पूर्णतया कृत्रिम प्रक्रिया है। इस समूह के अनेक कुल महत्वपूर्ण लक्षणों के आधार पर वर्ग पॉलीपेटेली की सदस्य कुलों का गुणों के निकट संबंधी होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए, तीसरा पॉइंट क्या है, द्विबीजपत्रा और एक बीजपत्री समूहों के मध्य जिम्नोस्पर्म को रखना पूर्णतः असंगत है। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन देख लीजिए, कॉर्डेट्स व नॉन कॉर्डेट्स में अंतर बताइए। कॉर्डेट्स और नॉन कॉर्डेट्स में अंतर बताइए। तो इसका देख लीजिए, पहला है, इनमें किसी न किसी अवस्था में नोटोकार्ड पाई जाती है, इनमें नोटोकार्ड अनुपस्थित रहती है। इसमें तंत्रिका रज्जु पृष्ठ भाग में होती है तथा खोखली होती है। इसमें क्या होता है, इसमें तंत्रिका रज्जु अधर भाग में होती है तथा ठोस होती है। इसमें गिल दरारें पाई जाती हैं, इसमें गिल दरारें नहीं पाई जाती हैं। इसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए,
8400 400 400, जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सअप नंबर। अब चाहे मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, आपके हर डाउट, हर क्वेश्चन का मिलेगा Video Solution आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने मोबाइल पर Doubtnut App का 8400 400 400 सेव कर लीजिए, फिर चैट ओपन कर लीजिए। जिस सवाल में आपको डाउट हो उस सवाल की photo खींचिए, crop कीजिए और 5 second में आपको मिलेगा Video Solution. 6 से 12 IIT-JEE mains, CBSE board, बाकी सभी स्टेट की फुल क्लासें मिलेंगी आपको। जल्दी से सेव कर लीजिए 8400 400 400।
आर्थ्रोपोडो संघ के लक्षण बताइए। आर्थ्रोपोडो संघ के लक्षण, तो इनका शरीर सिर, हेड तथा वृक्ष तथा उदर में विभक्त होता है और इनका वाहक कंकाल काइटिन नामक कार्बोहाइड्रेट का बना होता है। तीसरा देख लीजिए, इनमें गमन हेतु संधि युक्त पाद पाए जाते हैं। कुछ समस्याओं में एक जोड़ी पंख भी पाए जाते हैं। नेक्स्ट देख लीजिए, इनमें श्वसन क्लोम पुष्प फुफ्फुस स्वजनिकाओं द्वारा होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, टेरिफाइटा के प्रमुख लक्षण। टेरिफाइटा के प्रमुख लक्षण क्या होते हैं? इनका शरीर जड़, तना एवं पत्ती में विभाजित रहता है। इनमें संवहन ऊतक जाइलम एवं फ्लोएम में बटा रहता है। इनमें पुष्प और बीज का निर्माण नहीं होता है। इनमें मुख्यतः पौधे बीजाणुभित होता है, जिससे प्रायः जड़, तना, पत्ती होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए, इन पौधों में एक निश्चित पीढ़ी एकांतर पाया जाता है। यदि वीडियो समझ में आ रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन कर दें। इसके बाद नेक्स्ट है, चमगादड़ एवं व्हेल स्तनधारी प्राणी है, इस कथन को सत्यापित कीजिए। क्वेश्चन नंबर अगला है, चमगादड़ एवं व्हेल स्तनधारी हैं, इस कथन को व्यक्त कीजिए। तो इसका आंसर क्या है? यह प्राणी जगत का एक समूह है जो अपने नवजात को दूध पिलाते हैं। यह कशेरुकी होते हैं। इनकी प्रमुख विशेषताएं इनके शरीर में बाल, कान के मध्य के भाग, तीन हड्डियां तथा एक नियत तापी होता है। स्तनधारी जीव यूरिया उत्सर्जन करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो एक बार जरूर पढ़ के जाइएगा। विषम बीजाणु क्या है समझाइए। विषम बीजाणु का अर्थ है पौधों में दो प्रकार के बीजाणु मिलना। विषम बीजाणुओं का अर्थ है पौधे में दो प्रकार के बीजाणु मिलना जो अकारकी व कारकी होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रायोफाइटा व टेरीफाइटा में अंतर। ब्रायोफाइटा या टेरीफाइटा में अंतर, तो ब्रायोफाइटा और टेरीफाइटा में अंतर क्या होते हैं देख लीजिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उसे पढ़कर जरूर जाइए। इनमें क्लोरोफिल उपस्थित रहते हैं। ये जल तथा स्थल दोनों पर उगते हैं। ये नम, ठंडे एवं छायादार स्थानों पर होते हैं। इनकी शरीर जड़, तना तथा पत्तियों में विभक्त होता है। इनमें अलैंगिक तथा लैंगिक दोनों प्रकार का जनन होता है। इनमें संवहन ऊतक उपस्थित नहीं होता है। इनमें जाइलम तथा फ्लोएम अर्थात संवहन ऊतक पाया जाता है और इनमें युग्म केंद्र भित्त छोटा होता है। इसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए। इसके बाद चार अंकी पाँच अंकी प्रश्न देख लीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है आपके लिए, तो पूरा देखिएगा। वाहिका व वाहिनियों में अंतर बताइए। वाहिका और वाहिनियों में अंतर, तो वाहिका शरीर में रक्त के परिसंचरण तंत्र का प्रमुख भाग होती है। इनके द्वारा शरीर में रक्त का परिवहन होता है। तो क्या होती है? वाहिका शरीर के रक्त परिसंचरण तंत्र का प्रमुख भाग होती हैं। इनके द्वारा शरीर में रक्त परिवहन होता है। रक्त का तरल पदार्थ द्रव है जो रक्त वाहिनियों में प्रवाहित होता है। यह पाचित भोजन को छोटी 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 आंत से शरीर के अन्य भागों में ले जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्थि और उपास्थि में अंतर बताइए। अस्थि और उपास्थि में अंतर बताइए। अस्थि और उपास्थि में अंतर बताइए। देख लीजिए, कठोर होती हैं, इसे मोड़ा नहीं जा सकता। उपस्थिति को, अस्थि को मोड़ा नहीं जा सकता, यह मुलायम होती हैं, इन्हें मोड़ा जा सकता है। इसके बाद नेक्स्ट दूसरा पॉइंट देख लीजिए, यह कैल्शियम व फास्फोरस की बनी होती हैं, यह प्रोटीन व शर्करा की बनी होती हैं। शरीर को आकार प्रदान करती हैं। दो अस्थियों के मध्य सहायक का कार्य करती हैं। इसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए, आरेखित पेशी के कार्य लिखिए। एक स्थान से दूसरे स्थान में भोजन का वहन करना पेशियों का स्वयं की गति को नियंत्रित करती है। एक स्थान से दूसरे स्थान भोजन वहन करना पेशियों की स्वयं की गति को नियंत्रण करती है। टेंडन और लिगामेंट में अंतर बताइए। टेंडन और लिगामेंट में अंतर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपको एक बार पढ़ के जरूर जाना है। टेंडन क्या होता है? टेंडन तंतुमय ऊतकों का एक लचीला आरोग्य इलास्टिक है जो कंकाल की मांसपेशियों को एक हड्डी से जोड़ता है। लिगामेंट क्या होता है? लिगामेंट एक लचीली तंतुमय संयोजी ऊतक का एक छोटे बैंड होता है जो हड्डियों या कार, कार्टिलेज को जोड़ता है। यह एक जोड़ जोड़े रखता है। इसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए, रुधिर के कार्य बताइए। ऊतकों को ऑक्सीजन पहुंचाना, पोषक तत्वों को ले जाना, ग्लूकोज, अमीनो अम्ल, वसा, उत्सर्जी पदार्थों को बाहर निकालना, यूरिया, CO2, प्रतिरक्षात्मक कार्य। इसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए, सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यही क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। लसिका क्या है, इसके कार्य लिखिए। लसिका क्या है? एक अंतःस्रावित द्रव है जो मानव की कोशिकाओं के बीच में पाया जाता है। यह तंत्रिका पत्रों में कैपिलरी छिद्रों से होकर छनता हुआ प्रवेश करता है। इसके कार्य क्या होते हैं? लसिका कणिकाओं की उत्पत्ति लसाका ग्रंथियों में होती है। इन ग्रंथियों में बहने वाली लसिका में यदि कोई विषैला पदार्थ रहता है तो लसिका कणिका इसे नष्ट कर देती हैं। इसके बाद नेक्स्ट दूसरा पॉइंट क्या है इसका? लसिका ग्रंथियां विषैले हानिकारक पदार्थों को रक्त में मिलने से रोकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट। पुष्प पुष्प दल विन्यास क्या है, इसके प्रकारों का सचित्र वर्णन कीजिए। पुष्प दल विन्यास क्या है, इसके प्रकारों का सचित्र वर्णन कीजिए। पुष्प दल विन्यास, पुष्प दल विन्यास क्या है? पुष्प की कली अवस्था में बाह्य दलों दलों अथवा परिदलों के आपसी संबंध को पुष्पदल विन्यास कहते हैं। प्रकार देख लीजिए, इनके प्रकार क्या होते हैं। को स्पर्शी, वृत्तित, कोरछादी, पंचक प्रकार के विन्यास पाए जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए, पांच अंक की प्रश्न है और आपके लिए सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। न्यूरॉन क्या है, संरचना व कार्य लिखिए। न्यूरॉन क्या है, तंत्रिका कोशिका तंत्रिका तंत्र में स्थित एक उत्तेजित कोशिका है। इसके कार्य देख लीजिए क्या है। इस कोशिका का कार्य मस्तिष्क को सूचना का आदान प्रदान करना और विश्लेषण करना होता है। यह कार्य एक विद्युत रासायनिक संकेत के द्वारा होता है। केंचुओं में आहार नाल स्वच्छता नामांकन चित्र बनाइए। इसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए, रक्त का संगठन का कार्य बताइए। तो रक्त का संगठन क्या होता है? तरल भाग, ब्लड, ब्लड के तरल भाग को प्लाज्मा के नाम से जाना जाता है। प्लाज्मा में इक्यानवे परसेंट जल होता है। ब्लड के तरल भाग को क्या जानता है? प्लाज्मा के नाम से जाना जाता है। प्लाज्मा में इक्यानवे परसेंट जल होता है। प्रोटीन आठ, आठ परसेंट, जिसमें albumin protein, globin protein, prothrombin protein और फाइब्रोनोज प्रोटीन पाई जाती है। कार्य क्या होते हैं इसके देख लीजिए। रक्त शरीर के तापमान को एक समान बनाए रखना। रक्त में उपस्थित प्लाज्मा हमारे शरीर के विभिन्न भागों को पोषक पदार्थ पहुंचाती है। इसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए, रेखित व आरेखित पेशी में अंतर बताइए। हंड्रेड परसेंट आने वाले क्वेश्चन है, रेखित एवं आरेखित पेशी में अंतर। रेखित पेशी, आरेखित पेशी अस्थियों के साथ जुड़ी रहती हैं, ये अंत रोगों में पाई जाती हैं। ये ऐच्छिक पेशियां हैं और ये अनैच्छिक पेशियां हैं। इनके पेशी तंतु लंबे व बेलनाकार होते हैं, इनके पेशी तंतु लंबे व वक्राकार होते हैं। इनमें धारियां पाई जाती, इनमें धारियां नहीं पाई जाती। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा और जल्दी शेयर करिए। धन्यवाद।